हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं राज दायमा स्वागत करता हूं आपका Dayama English Classes में। क्लास सिक्स और सेवन्थ की वर्कबुक प्रवाह ये हम सॉल्व कर रहे हैं। ये है worksheet number thirty three. Worksheet number thirty three में कॉम्पिटेंसी है, यानी इसमें हमें क्या सीखना है, दक्षता क्या है। रीड टेक्स्ट्स, टेक्स्ट को पढ़ो विथ कॉम्प्रिहेंशन, समझ के आधार पर, समझ के साथ। Identifies contexts and sequences appropriately, उचित तरीके से जो क्रम है, जो संदर्भ है, उसकी पहचान करनी है। Given below is a picture story, नीचे एक पिक्चर स्टोरी दी हुई है, यानी कि तस्वीर में जो कहानी कही गई है अबाउट रमा, रमा के बारे में। रीड द सेंटेंसेस, सेंटेंसेस को पढ़ो विद पिक्चर्स, तस्वीरों के साथ, and give correct sequence in boxes, और फिर सीक्वेंस जो है करेक्ट वो यहाँ पर देनी है। तो इस तरह से ये अलग-अलग पिक्स जो हैं वो दी हुई हैं यहाँ पर। इनमें आपको जो प्रॉपर सीक्वेंस है, यानी कि इनका क्रम है, उन सेंटेंसेस को क्रम के अकॉर्डिंग लिखना है और कहानी को कंप्लीट करना है। जैसे ये सेंटेंस अगर हम पढ़ें तो ये कहता है <clears throat> हर दीदी टॉक्ड विथ हर फ्रेंड्स, उसकी दीदी ने बातचीत की उसके दोस्तों के साथ या सहेलियों के साथ। अब देखो यहाँ डायरेक्ट हर दीदी आया हुआ है, इसका मतलब इससे ठीक पहले कोई ना कोई नाम जरूर होगा। यहाँ हर दीदी है तो इसका मतलब इससे पहले कोई ना कोई नाम जरूर होगा, उसके लिए यहाँ पर हर आया हुआ है। खैर देखते हैं, हर दीदी टॉक्ड विद हर फ्रेंड्स, उसकी दीदी ने उसके दोस्तों से बातचीत की। They decided to talk with people of the village, उन्होंने गांव वाले, जो गांव के लोग हैं, गांव के लोग मतलब गांव वाले, पीपल ऑफ द विलेज, गांव के लोगों के साथ टॉक, बात करने का डिसाइडेड, निश्चय किया उन्होंने। उन्होंने निश्चय किया, क्या निश्चय किया? To talk with people of the village, गांव के लोगों के साथ बात करने का निर्णय किया। थर्ड सेंटेंस इसमें, सेकंड सेंटेंस इसमें दिया हुआ है, रमा वॉज अनहैप्पी, रमा उदास थी, दुखी थी, बिकॉज, क्योंकि her school didn't have a toilet, क्योंकि उसके स्कूल में टॉयलेट नहीं था। She talked about this with her दीदी, और उसने, किसने? रमा ने, टॉक्ड बातचीत की थी, अबाउट किसके बारे में, दिस विथ, इसके बारे में, विथ हर दीदी, अपनी दीदी के साथ। विथ का मतलब होता है के, मतलब नहीं होता, के अर्थ में प्रयुक्त होता है, इन द सेंस ऑफ के साथ। तो अपनी दीदी के साथ इस बारे में बात की उसने, उसने इस बारे में अपनी दीदी से बात की, किस बारे में? कि टॉयलेट नहीं है स्कूल में।
आफ्टर ऑल आखिरकार द पीपल डिसाइडेड लोग, लोगों ने डिसाइड किया, निश्चय किया कि अ टॉयलेट शुड बी एक टॉयलेट होना चाहिए। बिल्ट शुड बी बिल्ट बनना चाहिए, का निर्माण किया जाना चाहिए। Didi went to talk with the school teacher Didi school teacher से बात करने के लिए गई। She finally agreed to build one और वो अंततः एक बनाने के लिए तैयार हो गए। Didi and her friends talked with the people दीदी और उसकी सहेलियों ने लोगों से बातचीत की ऑफ द विलेज गांव के एंड they felt that और उन्होंने महसूस किया कि a toilet should be built in Rama's school Rama के स्कूल में एक टॉयलेट जो है बनना चाहिए। Soon the work for a toilet started जल्दी ही टॉयलेट के लिए कार्य टॉयलेट बनाने का काम जो है वो शुरू हो गया। ऑल दी एल्डर एल्डर का मतलब होता है बड़े ऑल का मतलब सभी सभी बड़े बच्चे, सभी बड़े बच्चों ने हेल्प्ड हेल्प की, मदद की। किसमें मदद की? In making a toilet toilet बनाने में मदद की। फाइनली अंततः टॉयलेट वॉज बिल्ट एक टॉयलेट बनाया गया। कहाँ बना गया? इन द स्कूल स्कूल में। रमा नेवर फेस्ड रमा रमा ने कभी सामना नहीं किया किस चीज़ का? द प्रॉब्लम अगेन समस्या का, दोबारा। तो रमा ने दोबारा समस्या का सामना नहीं किया। तो ये कहानी थी, इसमें क्रम से इसको लिखना है। अब क्रम से लिखना है तो इसमें सबसे पहले क्या होगा कि रमा ये नंबर वन पे आ जाएगा, यहाँ ये नंबर वन पे होगा, क्योंकि यहाँ से शुरुआत होती है कि रमा उदास थी। क्यों उदास थी? क्योंकि उसके स्कूल में टॉयलेट नहीं था। तो उसने इस बारे में अपनी दीदी से बात की। तो फिर क्या हुआ कि उसकी दीदी ने फिर उसके सहेलियों से बात की। They decided to talk with people of the village फिर उन्होंने निश्चय किया कि गांव के लोगों से बातचीत करें। तो ये दूसरा हो गया। <clears throat> फिर क्या है? तीसरा ये है, ये दीदी एंड हर फ्रेंड्स दीदी और सहेलियां जो है उसकी, उन्होंने लोगों से बातचीत की गांव के, और फिर उन्होंने महसूस किया कि toilet should be built in Rama's school की रमा के स्कूल में टॉयलेट बनना चाहिए। तीन नंबर पे ये हो जाएगा। तो फिर क्या हुआ कि पीपल लोगों से बातचीत की तो फिर क्या हुआ? आखिरकार लोग जो हैं उन्होंने निश्चय किया, लोगों ने निश्चय किया दैट कि एक टॉयलेट जो है वो बनना चाहिए। Didi went to talk with school teacher फिर दीदी जो है वो स्कूल टीचर के पास गई। She finally agree to build one और फिर वो बनाने के लिए तैयार हो गए। तो चार नंबर पे ये आ जाएगा। फिर क्या होगा कि बातचीत हो गई, कंप्लीट हो गई और वो भी सहमत हो गई, फिर काम शुरू होगा। तो सून जल्दी ही वर्क जो है वो टॉयलेट बनाने का वो स्टार्ट हो गया और सभी बड़े बच्चों ने टॉयलेट बनाने में मदद की। तो पाँच नंबर पे ये हो जाएगा और लास्ट में ये हो जाएगा कि अंततः एक टॉयलेट जो है वो बन गया रमा के स्कूल में और रमा ने फिर कभी भी समस्या का सामना नहीं किया। तो इस तरह से सेंटेंसेस जो हैं वो अरेंज कर दिए हमने और ये कहानी इस तरह से पूरी हो जाती है। तो आपकी परीक्षा में भी होता है इस तरह के सेंटेंसेस जो हैं वो आगे पीछे दिए हुए रहते हैं, आपको पढ़ करके उनको क्रम से लगाना पड़ता है। तो नेक्स्ट वर्कशीट है थर्टी फोर्थ। तो कॉम्पिटेंसी इसमें क्या है, राइट्स सिंपल सेंटेंसेस, साधारण वाक्य यानी कि सिंपल सेंटेंसेस जो है वो लिखते हैं अबाउट द पिक्चर, इस पिक्चर के बारे में। ऑब्जेक्ट स्टोरी, तो ऑब्जेक्ट जो है जिस जो वस्तुएं हैं उनको लेकर के, पिक्चर को लेकर के स्टोरी जो है वो लिखते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या है, what is the boy doing in picture number one, picture में लड़का जो है वो क्या कर रहा है। तो पिक्चर में क्या कर रहा है लड़का जो है वो क्या ले जा रहा है, छाता ले जा रहा है। तो क्या हो जाएगा, वोट हटा देते हैं जब भी आंसर लिखते हैं। यहाँ से शुरू करते हैं द बॉय, ये सब्जेक्ट जो है वो पहले आ जाएगा, ये लिख देंगे हम द बॉय इज, इज जो है वो सब्जेक्ट के बाद में आ जाता है, हेल्पिंग वर्ब जो होती है। द बॉय इज डूइंग, मतलब डूइंग की जगह पर हम क्या लिखेंगे, वर्ब लिख देंगे कोई सी भी। डूइंग की जगह पर क्या लिखेंगे, वर्ब लिख देंगे। जो भी वो कर रहा है वो डूइंग की जगह पर आ जाएगी। द बॉय इज ब्रिंगिंग या टेकिंग, ब्रिंगिंग क्या ले जा रहा है, एन अम्ब्रेला। तो ये पहले सेंटेंस में हो गया, the boy is bringing an umbrella. Does he look happy in picture four, ये तो पिक्चर वन की बात थी यहाँ पर। अब है डज ही लुक हैप्पी, क्या वह खुश दिखता है इन पिक्चर फोर। फोर नंबर की जो पिक्चर है इसमें देखो वो खुश हो रहा है, हंस रहा है, है ना, लाफिंग, हंस रहा है, अम्ब्रेला नीचे है उसमें पानी भरा पड़ा और ये हैप्पी है। तो इस तरह के जो प्रश्न होते हैं ना, क्या से जो शुरू होते हैं, यानी हेल्पिंग वर्ब से जो शुरू होते हैं, हेल्पिंग वर्ब से जो शुरू होते हैं वो उसमें क्या सबसे पहले आ जाता है। तो क्या वह खुश दिखता है, यस, हाँ, यस ही। अब यहाँ पर क्या लिख देंगे, ही। अब यहाँ डज आता है तो फिर लुक में एस लगा देते हैं, डज आते ही, ये याद रखना है। तो yes he looks happy, he looks happy in picture four है, जैसा का जैसा आ जाएगा। कहाँ पर खुश दिख रहा है, इन पिक्चर फोर। फिर ये तो प्रश्न था तो प्रश्नवाचक चिन्ह था, अब ये आंसर है तो हम यहाँ पर फुल स्टॉप लगा देंगे। तो ये हमने कर लिया, पिक्चर वन कर ली, पिक्चर फोर कर ली। नेक्स्ट देखते हैं, what do you do when it rains, तुम क्या करते हो जब बरसात होती है। व्हाट क्या, do, what do you do, ये डू जो है ये तो हेल्पिंग वर्ब है, इसका कोई मतलब नहीं होता, ये इसी में मिक्स हो जाती है, जो वर्ब होती है इसी में हेल्पिंग वर्ब मिक्स हो जाती है। तो इसको और इसको साथ में अर्थ लगाते हैं इसका। तो व्हाट डू यू डू, तो आप क्या करते हो, आप क्या करते हो, व्हेन जब, व्हेन का मतलब क्या होता है, जब, जब इट रेन्स बरसात होती है, बरसात के लिए इट का प्रयोग होता है, इट रेन्स।
तो जब बरसात होती है तब आप क्या करते हो? तो आप क्या करते हो, है ना, अम्ब्रेला जो है उसको खोलते हो, छाता, है ना। तो यहाँ पर यू है तो यू की जगह पर हम क्या लिख देंगे, I. I open my umbrella when it rains, जैसा का जैसा लिख देंगे, when it rains, और फुल स्टॉप लगा देंगे यहाँ। तो ये हो गया कि अम्ब्रेला खोलते हैं, जैसे ये पिक्चर नंबर थ्री में अम्ब्रेला खोल रहे हैं। What did the boy do when it started raining, तो लड़के ने क्या किया जब बरसात आना शुरू हो गई? तो लड़के ने क्या किया जब बरसात आना शुरू हो गई? तो बरसात आना शुरू हो गई तो लड़के ने क्या किया, अपना अम्ब्रेला जो है वो खोला। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, the boy, ये तो हट जाएगा, डिड जो है ये भी हट जाएगा। डिड जब भी डिड आता है तो इसकी सेकंड फॉर्म, यहाँ जो भी वर्ब आएगी उसकी सेकंड फॉर्म हम कर देंगे। तो यहाँ क्या लिखेंगे, द बॉय ओपन्ड, लड़के ने खोला, the boy opened the umbrella, छाते को खोला उसने अपने umbrella, when it started raining, ये जैसा का जैसा लिख देंगे, when it started raining, ये फिर लगा देंगे फुल स्टॉप। तो इस तरह से ये हमने आंसर्स जो है वो दे दिए। इसके वर्कशीट नंबर थर्टी फाइव को हम देखते हैं। थर्टी फाइव में क्या है, कॉम्पिटेंसी, दक्षता क्या है, रीड टेक्स्ट्स, ये जो टेक्स्ट है दिया हुआ इसको टेक्स्ट बोलते हैं, है ना, किताब को बोलते हैं टेक्स्ट बुक, और जो लिखा हुआ है इसको बोलते हैं टेक्स्ट। तो टेक्स्ट को पढ़ो विथ कॉम्प्रिहेंशन, समझ के साथ। विथ मतलब, विथ का अर्थ, विथ का अर्थ यहाँ पर हम किसके अर्थ में लगाएंगे, के साथ के अर्थ में। और कॉम्प्रिहेंशन का मतलब क्या होता है, समझ, यानी समझना है। तो समझ के साथ इस टेक्स्ट को पढ़ना है। आइडेंटिफाई, पता लगाना है, क्या पता लगाना है, मेन आइडिया, जो मुख्य विचार है, यानी कि ये किसके ऊपर लिखा हुआ है। डिटेल्स, उसकी मैं पूरी की पूरी डिटेल जो है वो विस्तृत, विस्तृत रूप से ये जो लिखा हुआ है उसको समझ के साथ में पढ़ना है। एंड ड्रॉज कॉन्क्लूजन्स, और फिर कॉन्क्लूजन्स निकालने हैं, मतलब निष्कर्ष निकालना है, कॉन्क्लूजन्स, निष्कर्ष निकालना है। तो रीड द स्टोरी, रीड पढ़ो, स्टोरी को पढ़ो, ऑफ अ बर्ड, एक पक्षी की, ऑफ की के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है कि उल्टा चलते हैं, पक्षी की कहानी पढ़ो, पक्षी की कहानी को पढ़ो, पक्षी की कहानी को नहीं पढ़ो। इसमें बर्ड के आगे हाउस भी लिखा हुआ है, यानी पक्षी के घर की कहानी पढ़ो, यानी घोंसला जो होता है पक्षी का घर होता है, इसको नेस्ट, नेस्ट बोलते हैं। तो पक्षी के घर की कहानी पढ़ो। एंड और आंसर द क्वेश्चंस, आंसर का मतलब क्या होता है, उत्तर दो, आंसर दो, उत्तर दो, किसका, प्रश्नों का।
और वो भी प्रश्न, कौन से प्रश्न? आस्क्ड बिलो। बिलो मतलब नीचे, ये हर प्रश्न में आता है। बिलो जो है नीचे जो पूछे गए हैं उन प्रश्नों के उत्तर दो। सबसे पहले तो क्या करना है, बर्ड हाउस की कहानी को पढ़ना है। बर्ड हाउस मतलब पक्षी के घर की कहानी को पढ़ो और फिर जो नीचे दिए गए पूछे गए प्रश्न हैं उनका उत्तर दो। तो पढ़ते हैं कहानी को, क्या है कहानी में। Once upon a time, once upon a time, एक बार की बात है। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, इसका मतलब क्या होगा? एक बार की बात है। जब भी आप कहानी लिखोगे इसी से शुरू करोगे, वंस अपॉन अ टाइम या वंस देयर वॉज. हम्म, तो वंस अपॉन अ टाइम इसको तो याद ही कर लो जब भी कोई कहानी होगी, और यहाँ पर कोमा भी लगाते हैं। Once upon a time three birds, कितने बर्ड्स हैं याद, याद रखो, ये कितने बर्ड्स हैं? थ्री बर्ड्स, तीन पक्षी। लिव्ड रहते थे, जो मैं बोल रहा हूँ इसका मीनिंग भी साथ बोल रहा हूँ, इसको भी ध्यान में रखो। लिव्ड रहते थे, आंख बंद करके पांच बार ये साथ साथ, अब इसको वीडियो को पॉज करके लिव्ड रहते थे, लिव्ड रहते थे, ऐसे याद हो जाएगा। टुगेदर साथ साथ रहते थे, ऑन अ ट्री, कहाँ रहते थे? ऑन अ ट्री, पेड़ पर। ऑन क्या होता है? पर। तो पेड़ पर साथ साथ रहते थे। कितने? तीन पक्षी। देखो ये रहे, one two three, three birds हैं। ये क्या है? थ्री बर्ड्स, पेड़ की शाखा पर बैठे हुए हैं। देयर नेम्स वर, उनके नाम थे। वर का क्या होता है? थे। वर मतलब थे, याद कर लो ये, वर मतलब थे, नेम मतलब नाम, और देयर मतलब उनके, उनके नाम थे। क्या नाम थे? कोको, पीहू एंड सोनू। ये तीनों बर्ड्स के नाम है। क्या है? कोको, पीहू एंड सोनू, ये नाम है। दे बिल्ट, उन्होंने बनाया। बिल्ट मतलब बनाया, ये बिल्ड की सेकंड फॉर्म होती है, B U I L D, build मतलब निर्माण करना, इसकी सेकंड फॉर्म होती है बिल्ट। बिल्ट यानी निर्माण किया। तो they built a small house with wooden sticks. अब किससे बनाया स्मॉल हाउस? छोटा सा घर किससे बनाया? विथ के साथ या से, किसके साथ बनाया? वुडन स्टिक्स। वुडन मतलब लकड़ी की, स्टिक्स मतलब छड़ियाँ। तो लकड़ी की जो छड़ियाँ होते हैं तिनके होते हैं। स्टिक्स का मतलब छड़ी भी होता है और तिनका भी होता है। तो लकड़ी के तिनकों से, और किससे बनाया? ग्रास से, घास से, एंड और किससे बनाया? लीव्स से। तो तीन चीज़ें हैं, लीव्स पत्तियों से, ग्रास घास, ग्रास का मतलब क्या होता है? घास, और लीव्स का मतलब क्या होता है? पत्तियाँ। ये जो लीव्स हैं इनका मतलब क्या होगा? इनका मतलब हो जाएगा पत्तियाँ। तो पत्तियों से बनाया, स्टिक्स मतलब तिनके, तिनकों से, पत्तियों से, इनसे बनाया। तो Koko was the youngest of the three. Koko क्या थी? कोको थी, कोको पक्षी जो है वो था द यंगेस्ट, यंगेस्ट मतलब सबसे छोटा, यंग, यंगर और यंगेस्ट। दी यंगेस्ट ये एक साथ ही आता है। यंगेस्ट जब इस तरह से ई एस टी लगा हुआ हो तो दी भी साथ में आता है और इसको दी पढ़ते हैं। The youngest of the three, तीनों में से, यहाँ पर ऑफ का मतलब में से, ऑफ का अर्थ क्या लगाएंगे यहाँ? में से। तो तीनों में से सबसे छोटा पक्षी था कौन? Koko. And Sonu was the eldest. Eldest का मतलब क्या होगा? एल्डेस्ट, यंगेस्ट तो सबसे छोटा और एल्डेस्ट हो जाएगा सबसे बड़ा। तो आपको सबसे छोटा भी याद रखना है, कोको तो सबसे छोटा और सोनू जो है वो सबसे बड़ा। वन डे, एक दिन, अब क्या हुआ देखो, कोको वेंट, कोको गई, कोको पक्षी जब वो गया आउट, बाहर, क्या <clears throat> क्या करने गया? टू बाई, खरीदने के लिए। क्या खरीदने के लिए? बेरीज, बेरीज खरीदने के लिए गया। कहाँ से? फ्रॉम द जंगल मार्केट, जंगल में जो मार्केट था, फ्रॉम का होता है से, उससे बेरीज खरीदने के लिए कोको बाहर गया। बट परंतु he forgot, forgot to take a carry bag, लेकिन कैरी बैग ले जाना भूल गया। फॉरगॉट जो है फॉरगेट का सेकंड फॉर्म है और इसका मतलब क्या होगा? भूल गया। बेरीज खरीदने गया था लेकिन क्या भूल गया? कैरी बैग। कैरी बैग क्या होता है? थैला होता है जिसमें हम ये सब्जियां वगैरह फल वगैरह रख करके लेकर के आते हैं, सामान जो भी सामान बाजार का वो लेकर के आते हैं, वो कैरी बैग है। विथ हिम, अपने साथ। कैरी बैग ले जाना, टू टेक, टेक मतलब ले जाना, भूल गया। पीहू एंड सोनू, पीहू और सोनू ने थॉट सोचा दैट की दे शुड गो, उन्हें जाना चाहिए। शुड गो, शुड मतलब चाहिए, शुड का मतलब क्या होता है? चाहिए। <clears throat> गो मतलब जाना, उन्हें जाना चाहिए। कहाँ जाना चाहिए? आफ्टर कोको, कोको के पीछे, with a carry bag, carry bag लेकर के। अदरवाइज अन्यथा, अदरवाइज मतलब अन्यथा, he will have to bring, उसे लाना पड़ेगा, द थिंग्स चीज़ें, इन अ पॉलीथीन बैग। किस में लाना पड़ेगा? पॉलीथीन बैग, इन मतलब में, उल्टा चलते हैं, पॉलीथीन बैग में चीज़ों को लाना। हैव टू जब भी लग जाता है तो पड़ेगा, विल हैव टू लग जाए तो पड़ेगा, विल हैव टू ब्रिंग लाना पड़ेगा, विल हैव टू ईट खाना पड़ेगा, विल हैव टू ड्रिंक पीना पड़ेगा, इस तरह से। Both knew how harmful polythene is, दोनों ही, बोथ का मतलब क्या होता है? दोनों, न्यू जानते थे, हाउ कि कितना, हार्मफुल हानिकारक होती है polythene, is for the environment, किसके लिए? एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है? पर्यावरण। एनवायरनमेंट के लिए कितनी हानिकारक होती है क्या? पॉलीथीन। और पॉलीथीन एनवायरनमेंट के लिए तो होती ही होती है, एंड और किसके लिए होती है? ऑल एनिमल्स, सभी जानवरों के लिए हानिकारक होती है। सो इसलिए दे फ्लू, वे उड़े, with carry bags, carry bags लेकर के, एंड मेट कोको, और कोको से मिले, इन द मार्केट, बाजार में।
All of them bought groceries, all of them bought grace groceries. Groceries होता है परचूनी का सामान जो होता है, किराने का, खाने पीने का, वो। तो उनमें से सब जो है वो ग्रोसरीज लाए, और क्या लाए, कपड़े लाए, और क्या लाए, एंड मतलब और, और क्या लाए, अदर थिंग्स, अन्य चीज़ें, फॉर देयर होम, अपने घर के लिए, एंड केम बैक, और फिर वापस आ गए। तो ये एक कहानी, कहानी है तीन पक्षियों की जिनके नाम है कोको, पीहू और सोनू। उन्होंने एक छोटा सा घर बनाया तिनकों से, घास से, और किससे बनाया, लीव्स से, है ना। तो यहाँ एक चीज़ का बिल्कुल आप लोगों को ध्यान रखना है, और वो ध्यान क्या रखना है कि मैंने जो जो ये निशान लगाए हैं, एक बार मैं इन निशानों को यहाँ से हटा देता हूँ। आप इनमें अगर गौर करो तो बिल्कुल आप एक चीज़ का ध्यान यहाँ पर लगाओगे कि एक जैसे अगर कुछ चीज़ें अगर एक जैसी हों, मतलब एक से ज़्यादा हों, दो हों या तीन हों, तो उसमें इसमें क्या है, देखो यहाँ पर आप लोगों को देखना है। ये पंक्चुएशन भी इसमें आप सीखोगे, कोमा का प्रयोग भी आप इसमें सीखोगे। सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें से देखो सभी सेंटेंसेस में सबसे बड़ी बात यह है कि पहला अक्षर जो है वो कैपिटल है। नाम का पहला अक्षर जो होता है ना, देखो नाम, उनके नाम थे, क्या थे, कोको तो शी बड़ा, पीहू तो पी बड़ा और सोनू तो एस बड़ा। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पर देखो तो नाम का जो पहला अक्षर होता है वो बड़ा होता है, यानी कि नाम का पहला अक्षर बड़ा होता है। किसी भी वाक्य का पहला अक्षर, वाक्य का प्रारंभिक जो होता है वो सबसे मतलब कैपिटल होता है। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना। और कोमा लगाने की बात यहाँ पर है तो देखो वंस अपॉन अ टाइम, हम यहाँ पर थोड़ा सा रुके हैं तो रुके हैं तो यहाँ पर कोमा लगा दिया, फिर नया सेंटेंस शुरू हमने किया है। नेम्स वर दो तीनों के नेम बताए जा रहे हैं, तो कोको यहाँ कोमा है, पीहू और फिर यहाँ कोमा नहीं है, फिर एंड लगा है, यानी लास्ट में हम एंड लगाते हैं। अगर चार होते तो फिर पीहू के कोमा लगाते, फिर उसका नाम लिखते और फिर एंड लगा करके आगे उसका नाम लिख देते। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर खरीदी हुई हैं, तो कुछ चीज़ें खरीदी हुई हैं तो उनके लिए भी यहाँ कोमा जो है उसका प्रयोग किया गया है। जिनसे वो मकान बना है उनके लिए भी ये लगाया हुआ है। देखो कि स्मॉल हाउस जो है वो वुडन स्टिक्स, किस किन से बना हुआ, वुडन स्टिक्स। अब यहाँ कोमा का मतलब क्या होगा, और, लेकिन क्योंकि हमें और का एंड का प्रयोग एक ही बार करना होता है लास्ट वर्ड से पहले, तो जहाँ जहाँ हमें और चीज़ें बतानी होती है वहाँ वहाँ कोमा लगाते जाते हैं। तो स्टिक्स है, फिर कोमा, फिर ग्रास है, फिर कोमा, एंड लगा दिया यहाँ पर, और फिर यहाँ पर लिख दिया लीव्स, ठीक है।
अब यहाँ इसने कोमा नहीं लगाया है, यहाँ कोमा नहीं लगाया एंड से पहले, और यहाँ एंड से पहले इसने कोमा लगा दिया है। खैर इसकी मर्जी कैसे भी हो, लेकिन एंड से पहले कोमा नहीं लगाते हैं, अर्थ बदल जाता है। अगर एंड से पहले फिर लगाएंगे ना तो पहले सेंटेंस से एंड जुड़ जाएगा, ये जो पिछला लास्ट वर्ड होता है उससे नहीं जुड़ेगा। खैर ये आगे की बातें हैं। देखो यहाँ ऑल ऑफ देम बॉट, उन्होंने खरीदे। अब क्या क्या खरीदे देखो, ग्रोसरीज, फिर कोमा, क्लोथ्स, और यहाँ कोमा नहीं है देखो, एंड अदर थिंग्स, है ना। तो तीन चीज़ें हो गई, ग्रोसरीज, क्लोथ्स, अदर थिंग्स। तो यहाँ कोमा लगा दिया और यहाँ एंड लगा दिया। लास्ट वर्ड से पहले कोमा नहीं लगता, एंड लगता है, और इन दोनों के बीच में कोमा लग गया। तो where did the three friends live, answers देने हैं। Let us answer the following questions now. नीचे लिखे, फॉलोइंग का मतलब क्या होता है, नीचे लिखे, जो नीचे जितने भी हैं ये फॉलोइंग है सारे, निम्नलिखित भी बोल सकते हो, नीचे लिखे क्वेश्चंस। अब नीचे लिखे क्वेश्चंस के आंसर्स दो देते हैं, चलो। तो where did the three friends live, जब भी डिड आता है तो ये मान करके चलो कि वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग हमें कर देना है, डिड हट जाता है, डू भी हट जाता है, डिड भी हट जाता है। तो ये डू और डिड जो है ये तो सब हट जाएंगे। ये डब्ल्यू एच वर्ड जो है ये भी हट जाता है, इसमें ये भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, आंसर देते वक्त ये भी हट जाएगा। आंसर हमें देना है तो द थ्री फ्रेंड्स ये लिखना पड़ेगा सब्जेक्ट सबसे पहले। क्या लिखना पड़ेगा, द, द थ्री, पहला ही लेटर जो है वो बड़ा होगा, बाकी सब छोटे होंगे। The three friends, the three friends, अब क्या होगा, लिव, ये फर्स्ट फॉर्म है, इसकी हम क्या करेंगे, सेकंड फॉर्म करेंगे। क्यों करेंगे सेकंड फॉर्म, क्योंकि यहाँ डिड दिया हुआ है, तो डिड के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है, लेकिन डिड हटते ही ये सेकंड फॉर्म हो जाती है। तो ये लिखना सीखो। द थ्री फ्रेंड्स लिव्ड, कहाँ रहते थे, देखो ये रहा, देखो थ्री बर्ड्स, बर्ड्स की जगह पर फ्रेंड्स आ गया, लिव्ड ये रहा, वर्ब से पहचानते हैं, इससे पहचानेंगे। ऑन अ ट्री, कहाँ रहते थे, on a tree, lived on या टुगेदर लिख दो, वो एक ही बात है, ना लिखो तो भी चलेगा। Lived together on a tree और फुल स्टॉप लगा देंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा। मैंने बताया वोट को हटा दो, डिड को भी हटा दो। अब क्या करेंगे, दे से शुरू करेंगे सेंटेंस को। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, दे बिल्ड, देखो डिड आया हुआ है तो ये फर्स्ट फॉर्म आई हुई है, अब डिड हटते ही ये सेकंड फॉर्म हो जाएगी। तो अब यहाँ बिल्ट लिखेंगे, दे बिल्ट देयर हाउस, यहाँ तक तो पहले लिख लो, देयर हाउस विथ, अब देखो बिल्ट वर्ड जो है और हाउस वर्ड जो है, ये आप देखोगे यहाँ पर तो उन्होंने बनाया तो किन किन से बनाया था? घास और वुडन स्टिक्स, ये रहा देखो। They built a small house with wooden sticks, grass and leaves, इनसे बनाया। तो यही आपका आंसर जो है वो हो जाएगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो कैसे लिखोगे? तो यही लिख, ये लिख दिया हमने, they built their house with with wooden sticks, ये आ जाएगा पहले तो विथ वुडन स्टिक्स, फिर क्या आ जाएगा? ग्रास, ये रहा देखो वुडन स्टिक्स के बाद में ग्रास, वुडन स्टिक्स, कोमा लगाएँगे, ग्रास, एंड भी लगाएँगे। अब यहाँ पर एंड किससे बनाया था? एंड लीव्स, ये रहा पत्तियों से, तो ये भी हम यहाँ पर लिख देंगे एंड लीव्स, इस तरह। तो ये पत्तियों से, इनसे, घास से और तिनकों से बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what do we build our houses with, तो हम अपना घर जो है वो किससे बनाते हैं? What do we build our houses with, हम अपना घर जो है वो किससे बनाते हैं? तो इसमें देखो डू आया हुआ है, तो डू आया हुआ तो फर्स्ट फॉर्म आई हुई है, फर्स्ट फॉर्म आई हुई है तो इसमें डू भी फर्स्ट फॉर्म है, डिड तो सेकंड फॉर्म है, इसलिए सेकंड फॉर्म लगाई, do first form है तो फर्स्ट फॉर्म ही हम यहाँ लगाएँगे। तो हम क्या करेंगे, इसका सबसे पहले तो लिखेंगे we build का बिल्ड ही रहेगा क्योंकि डिड नहीं है, डिड होता तो सेकंड फॉर्म करते, डू है तो फर्स्ट फॉर्म ही रखेंगे। तो we build our houses with, अब किन किन चीज़ों से बनाते हो बताओ, तो विथ किन किन चीज़ों से बनाते हो वो वो चीज़ें यहाँ पर लिखनी है। तो किन किन से बनाते हैं हम? विथ सीमेंट से बनाते हैं, है ना, ब्रिक ईंट से बनाते हैं, कोमा लगाते जाओ, सीमेंट है, ब्रिक है यानी कि ईंट है, स्टोन्स हैं, है ना, पत्थर है, लकड़ी है, वुड है, है ना, ये है। और और क्या हो जाएगा, वुड और, और किससे बनाते हो, लोहा भी लगाते हैं, एंड आयरन, लोहा और लोहे के साथ बनाते हैं। ये हो गया। What did the three friends buy from the jungle market, jungle market से बाय क्या खरीदा। वर्ब जो होती है वो किसी भी क्वेश्चन को समझ, समझ पाने में आसान कर देती है, इसलिए वर्ब बहुत ज़्यादा याद होनी चाहिए। और ये डब्ल्यू एच वर्ड भी। तो क्या खरीदा, कहाँ से खरीदा, जंगल मार्केट से। थ्री फ्रेंड्स ने क्या खरीदा, तो डिड आया हुआ है तो यहाँ पर डिड यहाँ पर आया हुआ है तो the three friends, the three friends ये लिख देंगे, The three friends, अब डिड की वजह से यहाँ बाई जो है ना इसकी सेकंड फॉर्म हो जाएगी बॉट। बॉट क्या क्या खरीदा देखो ये रहे यहाँ पर क्या क्या खरीदे, दे बॉट, ये रहा बॉट भी है, है ना। तो द थ्री फ्रेंड्स ये भी लिख सकते हो और दे भी लिख सकते हो, या ऑल ऑफ देम यहाँ जो लिखा हुआ है ये भी लिख सकते हो। तो बॉट क्या क्या खरीदा, groceries, clothes and other things यहाँ तक, है ना, अदर थिंग्स यहाँ तक ये हो जाएगा। तो बॉट सबसे पहले तो क्या हो जाएगा, ग्रोसरीज, ग्रोसरीज, उसके बाद में क्या है, क्लोथ्स, ये हो जाएगा क्लोथ्स, उसके बाद में अदर थिंग्स, तो एंड लगा करके एंड अदर थिंग्स यहाँ पर लिख देंगे, एंड अदर थिंग्स ये हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, what do you buy when you go to market. What do you buy, तुम क्या खरीदते हो, मतलब आप क्या खरीदते हो, क्या, व्हाट क्या, यू आप बाय खरीदते हो, कब, जब, when you go तुम जाते हो, कहाँ पर जाते हो, मार्केट, तुम क्या खरीदते हो, तो तुम भी यही चीज़ें खरीदते हो, है ना। तो यहाँ पर यू की जगह पर क्या लिख दोगे, आई, और क्योंकि यहाँ पर डू है तो फर्स्ट फॉर्म ही लिखेंगे, तो I buy, first form, I की जगह पर आप वी भी लिख सकते हो, we by, अगर सामूहिक रूप से उत्तर लिखना चाहो। वैसे आई भी चलेगा, हम आई ही लिखेंगे कि मैं खरीदता हूँ, मैं क्या खरीदता हूँ, तो मैं भी यही खरीदता हूँ, आई बाई ग्रोसरीज, ग्रोसरीज यानी किराना का सामान, चाय, चीनी, आटा, दाल जो भी है। और क्या खरीदता हूँ, क्लॉथ्स, कोमा लगाते रहना है जो जो खरीदते हो, क्लॉथ्स। और क्या खरीदता हूँ, क्लॉथ्स के अलावा टॉयज़ मान लो, खिलौने खरीदता हूँ, है ना, कोमा लगा करके। और क्या खरीदते हो, टॉयज़ खरीदते हो, बुक्स एंड पेन्स, और पेन भी खरीदता हूँ। स्टेशनरीज एक पूरा लिख सकते हो, ऐसे चीज़ें लिख सकते हो। इससे आपकी कोमा की प्रैक्टिस हो जाएगी। जितनी भी चीज़ें लिखोगे कोमा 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 लगाते जाओ, लास्ट में कोमा नहीं लगा करके एंड लगाना है, ठीक है। How do you bring things from the market, अब यह है कि तुम कैसे लाते हो, तो जैसे आया था ना पॉलीथीन में लाते हो कि कैरी बैग में लाते हो, तो कैरी बैग में लाते हैं ऑफ कोर्स हम। तो आई यू की जगह पर क्या हो जाएगा, आई ब्रिंग, क्योंकि यहाँ पर डू है, डू आते ही ये फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो I bring things in carry bag, ठीक है, from the market, carry bag से, कैरी बैग में लाते हैं। कैसे लाते हैं, कैरी बैग में लाते हैं बाजार से। इस तरह से आपने इस कहानी के जितने भी क्वेश्चंस थे उनका आंसर आपने दे दिया। ये है आपके वर्कशीट नंबर 35।
अब है फॉर्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट में जितना भी आपने पढ़ा है रचनात्मक आकलन, उनका आंसर आप लोगों को यहाँ पर देना है। तो tick the option that is not related to the word river. River से रिलेटेड जो नहीं है, जैसे हमने वहाँ पर पहले लिखे थे ना स्कूल से रिलेटेड, हाँ, खेलों से रिलेटेड शब्द, तो यहाँ रिवर से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं, देखो वाटर होता है रिवर में, स्विम तैर भी सकते हो आप, स्टिल वो शांत भी होता है, शांत रिवर का पानी शांत नहीं होता, तालाब का पानी शांत होता है, बोट भी चलाते हो आप रिवर में, तो ये स्टिल जो है ये नॉट रिलेटेड है, मतलब रिलेटेड नहीं है। स्टिल का मतलब क्या होता है? शांत, स्थिर। नदी जो है वो तो बहती रहती है, स्थिर थोड़ी होती है, स्थिर रहता है पानी, स्थिर रहता ही नहीं है कहीं पर। She works in a factory daily, वो कारखाने में काम करता है। इसमें क्या करना है? करेक्ट नाउन, क्या करना है? Correct noun for the given sentence. तो she pronoun होता है, सर्वनाम होता है, ए आर्टिकल होता है, डेली जो है एडवर्बियल होता है, फैक्ट्री कारखाना इसमें नाउन है, ठीक है, तो फैक्ट्री जो है वो नाउन है, इसमें हम टिक मार्क लगा देंगे। परीक्षा में इसी तरह से आता है। <clears throat> The boy has a box, इसमें क्या करना है? Correct sentence for the given picture. इस पिक्चर के लिए, ये जो पिक्चर है इस पिक्चर के लिए करेक्ट सेंटेंस देखना। The boy has a box, लड़के के हाथ में बॉक्स है। The boy has a shoe, लड़के के हाथ में जूता जूता है। The boy has a bucket, लड़के के हाथ में बाल्टी है। The boy has a bag, लड़के के हाथ में बैग है, बाल्टी है, बकेट है, तो ये बकेट यानी कि ये ऑप्शन सही है। Tick the correct pronoun, pronoun सर्वनाम, इसमें तो नाउन था, अब इसमें सर्वनाम लेना है। संज्ञा के स्थान पर काम आने वाले जो शब्द होते हैं वो सर्वनाम कहलाते हैं, है ना। The word which is used in place of या instead of a noun is called pronoun. तो प्रोनाउन की परिभाषा यही है कि वो नाउन की जगह पर आता है। अब यहाँ नाउन क्या है? चिल्ड्रन है। आर मेकिंग नॉइज, बच्चे शोर कर रहे हैं, तो इनके लिए यहाँ पर क्या आएगा? शी एक वचन होता तो लड़की होती तो शी, बहुवचन है तो दे आ जाएगा। वी इसमें आएगा नहीं, वी आर वेरी नोटी थोड़ी होगा। चिल्ड्रन बच्चे की बात चल रही है, इट एक वचन है नहीं, वस्तु जानवर होती तो इट लगा देते। ये चिल्ड्रन है, बहुवचन है, तो हम दे का प्रयोग इसके लिए करेंगे। तो ये हो गया प्रोनाउन का प्रयोग। फिर इसमें दिया हुआ है कि read the given story and write the correct sequence of the pictures. तो इसको पढ़ना है और करेक्ट करेक्ट सीक्वेंस जो है वो इस पिक्चर की वो देनी है। Ali wanted to help this his father today. Ali अपने पिताजी की मदद करना चाहता था आज। सो ही डिसाइडेड, इसलिए उसने निश्चय किया to clean the home, home को क्लीन करने का। देखो ये क्लीन कर रहा है। He started cleaning and was happy to do it. तो ही स्टार्टेड क्लीनिंग, उसने शुरू कर दिया क्लीन करना, एंड वॉज हैप्पी और खुश था, टू do it यह करके। ही टर्न बैक, वह वापस मुड़ा, to clean near the almirah, almirah के नज़दीक क्लीन करने के लिए, जैसे यहाँ पर है। <clears throat> He did not notice that his pet walked into the room. तो उसने ही did not notice, उसने ध्यान नहीं दिया कि, दैट मतलब कि, वह भी होता है इसका मतलब कि, हिज पेट उसका पालतू जो कुत्ता है, ये रहा देखो उसका पालतू कुत्ता, वॉक्ड इनटू द रूम, वो कमरे में आ गया चलते हुए। ही वॉज बिजी क्लीनिंग, और वो तो साफ करने में व्यस्त था, देखो ये रहा, साफ करने में व्यस्त था। तो एज ही टर्न्ड अगेन, जैसे ही वह दोबारा मुड़ा, ही सॉ मार्क्स ऑफ पा, उसने पैरों के निशान देखे, देखो ये रहे। He was sad as all his hard work got wasted, तो वह उदास हो गया था, एज जैसे क्योंकि ऑल हिज हार्ड वर्क, उसकी पूरी की पूरी मेहनत जो है गॉट वेस्टेड, बर्बाद हो गई। गोट का मतलब पाना भी होता है, गेट का मतलब होना भी होता है, तो गोट मतलब यहाँ पर होगा हो गई, उसकी पूरी की पूरी मेहनत जो है वो बेकार हो गई। तो यहाँ क्या करना है, सीक्वेंस देखनी है। तो पिताजी की मदद करी, हेल्प करने के सोची उसने, तो ये पहला, ये हेल्प करने की सोची तो ये हो गया पहला। फिर वो अंदर आ गया चल करके, हम्म, अंदर चल करके आ गया तो फिर ये रहा, फिर वो मुड़ा तो ये कदमों के निशान थे, फिर वो दुखी हुआ तो फिर दुखी हुआ, ये यहाँ पर। तो सीक्वेंस क्या हो गई, नंबर वन ये हो गई, नंबर टू ये हो गई, नंबर थ्री ये हो गई, अंदर आ गया, और नंबर फोर ये उदास हो गया, ये पैरों के निशान देख करके। तो इस तरह से ये हो गई। अब छः से नौ जो है, क्योंकि ये असेसमेंट है इसलिए इसमें नाइन क्वेश्चंस दिए हुए हैं, अलग-अलग दिए हुए हैं। ये सीक्वेंस वाला भी हो गया, टिक मार्क वाला भी हो गया। अब ये है रीड द गिवन पैसेज, अब ये पैसेज है, and answer the following questions, और जो नीचे लिखे हुए हैं क्वेश्चंस ये, ये और ये, इनके आंसर्स देने हैं। देख लेते हैं फटाफट। Read the given passage, answer the following questions. There was there was once a proud elephant, एक घमंडी हाथी था। एक बार, वंस मतलब एक बार, प्राउडी मतलब प्राउड एलिफेंट का मतलब घमंडी हाथी। Who always bullied smaller animals, जो कि हमेशा छोटे जो एनिमल्स होते थे उन छोटे एनिमल्स को परेशान करता था। He would go to the ant hill near his home. तो एक बार क्या हुआ कि एंट हिल जो जहाँ पर चींटियाँ रहती हैं, चींटियों का घर, उसके पास में गया, वहाँ गया, नियर हिज होम जो उसके घर के पास में था। And spray water at the ants, और फिर क्या हुआ, स्प्रे मतलब बौछार कर दी, किसकी बौछार कर दी, पानी की, एट द एंट्स, चींटियों पर। The ants could not do anything, चींटियाँ कुछ भी नहीं कर सकती थी, कुड नॉट डू नहीं कर सकती, नहीं, नॉट मतलब नहीं, डू मतलब कर और कुड मतलब सकती थी, एंट मतलब चींटियाँ, तो चींटियाँ कुछ नहीं कर सकती थी, एनीथिंग कुछ।
बिकॉज़ क्योंकि बिकॉज़ ऑफ देयर साइज़ अपनी साइज़ के कारण, अपने आकार के कारण, चींटियाँ छोटी होती है ना, हाथी बहुत बड़ा होता है। तो दे ऑलवेज क्राइड वो हमेशा रोती थी। द एलिफेंट हाथी जस्ट लाफ्ट वह सिर्फ हंसता था एंड थ्रेटन्ड दी एंट्स और चींटियों को थ्रेटन्ड धमकाता था। दैट की ही वुड क्रश देम वो उनको कुचल देगा क्रश मतलब कुचल देगा टू डेथ मार देगा, मारने के लिए कुचल देगा। वन डे एक दिन दी एंट्स चींटियाँ and enough the ants had enough one day the ants had enough and decided to teach the elephant a lesson एक हो गई, पर्याप्त रूप से इकट्ठी हो गई और निर्णय किया। क्या निर्णय किया? Teach the elephant a lesson एक सबक सिखाने का निश्चय कर लिया, पाठ पढ़ाने का निश्चय कर लिया। लेसन मतलब पाठ, सबक, और टीच मतलब पढ़ाना, सिखाना। दे वेंट वे गई स्ट्रेट सीधी इनटू द एलिफेंट्स ट्रंक हाथी की सूंड में एंड स्टार्टेड बाइटिंग हिम और उसको काटना उन्होंने शुरू कर दिया। तो ट्रंक का मतलब क्या होता है? सूंड, हाथी की किसकी? एलिफेंट्स ट्रंक हाथी की सूंड में स्ट्रेट सीधी वेंट मतलब गई। स्टार्टेड बाइटिंग काटना शुरू कर दिया। बाइटिंग मतलब काटना शुरू कर दिया। The the elephant could only cry in pain elephant जो है वो केवल दर्द से, दर्द में चीख सकता था। सिर्फ दर्द में चीख सकता था। ही रियलाइज उसने महसूस किया हिज मिस्टेक अपनी गलती को उसने महसूस किया एंड अपोलोजाइज्ड और माफ़ी मांगी। अपोलोजाइज्ड का मतलब क्या होता है? माफ़ी मांगी। टू दी एंट्स चींटियों से and all the animals he bullied और जिन जिन जानवरों को उसने परेशान किया था उन सबसे माफ़ी मांगी। Who got bullied in the story तो इसमें है कि हुई कौन बुलिड स्टोरी में कौन परेशान हुई? तो दी एंट्स तो हु की जगह पर हम यहाँ पर क्या लिख देंगे? अपना आंसर हो जाएगा फिर। तो यहाँ पर लिख देंगे the ants got bullied in the story फिर यहाँ पर हो जाएगा who is big and who is small in the story तो हु इज़ बिग तो हु की जगह पर बिग कौन है? एलिफेंट तो यहाँ पर तो हम लिख देंगे दी एलिफेंट इसकी जगह पर क्या हो जाएगा? हु की जगह पर हु को हटाकर लिख देंगे the elephant is big and who ये जो हु है, इसकी जगह पर हम लिख देंगे एंट्स दी एंट्स अब यहाँ पर देखो हु इज़ लगा हुआ है ना तो यहाँ पर हम आर लगा देंगे, क्योंकि बहुवचन है ना एंट्स एंट्स के लिए बहुवचन लगा देंगे। एंट्स आर इस हु की जगह पर और इज़ की जगह पर हम ये तो हटा देंगे और इसकी जगह पर ये लिख देंगे the ants are small in the story तो why do you think the elephant bullied the animals तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि हाथी जो है वो जानवरों को क्यों परेशान करता था? क्यों परेशान करता था? Because he was Because इसमें उसका उत्तर क्या हो जाएगा कि यहाँ पर यू की जगह पर क्या हो जाएगा, I think, I think, why do you think में हो जाएगा आई थिंक, यू को आई में बदल करके लिखेंगे, I think that the elephant, that ना लिखें तो भी चलेगा, दैट नहीं लिखते हैं, चलो आई थिंक, थिंक के बाद में नहीं आता है, तो I think the elephant, the elephant was big in size, so इसलिए अब यहाँ से लिख देंगे the elephant bullied the animals, so लिख करके ये आगे ये जो लाइन है ना the elephant bullied the animals, ये वाली लाइन इसके आगे ऐड कर देंगे। इस तरह से ये असेसमेंट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो thanks for watching, next video में आगे की जो वर्कशीट्स हैं वो पढ़ेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए चैनल को।